क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं तेरह फरवरी का current affair, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये प्रीलिम्स और प्रीलिम्स और मेंस UPSC एग्जामिनेशन के लिए। ठीक, आज के हमारे जो टॉपिक्स है धमाकेदार इंडिया पोलैंड के संबंध, इंडस्ट आपका जो है international relation से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ समझ लेंगे। और ये जो कुछ जेनरिक पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो आप सारे ही जो भी मतलब आपके जो है इंटरनेशनल रिलेशन में पूछा जाए तो उस पर आप लिख भी सकते हो मेंस में भी। ठीक, वेनेजुएला के जो सिटीजन्स हैं उनको कुछ टेम्परेरी जो है लीगल स्टेटस Colombia ने कहा है दे देंगे। इम्पैक्ट जो है सोशल, जो स्कूल का जो क्लोजर हो गया, ठीक, स्कूल बंद होने की वजह से छात्रों की बुनियादी क्षमताओं पर क्या प्रभाव पड़ा है इसको देखेंगे। आपका वर्ल्ड वैश्विक जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि सतत विकास समिट जो है 2021 की जो हुई उससे संबंधित क्या न्यूज़ आई है, और Indo-Pacific region यानी इंडिया यूएसए चाइना, ये सारी चीज़ें पूरा पूरा देखेंगे यहाँ पे क्या चीज़ बात हो रही है। ठीक, आज जो मोस्ट इंपॉर्टेंट दिन है वो क्या क्या है अब ध्यान से देखना है। यहाँ पे वर्ल्ड रेडियो डे है और साथ ही साथ तेरह फरवरी को क्या होता है, राष्ट्रीय महिला दिवस होता है, यानी कि भारत का। वैसे अगर इंटरनेशनल वुमेन्स डे देखा है तो कब होता है, आठ मार्च को होता है, लेकिन यहाँ पे क्या बात हो रही है, नेशनल वीमेंस डे, और ये इंडिया के परिप्रेक्ष्य में बात हो रही है। और सरोजनी नायडू जी जो हैं हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली भारतीय महिला जो प्रेसिडेंट थी, उनकी जो है याद में उनके बर्थ एनिवर्सरी में बनाया जाता है। ठीक, आप लोग के लिए एक जेंटल रिमाइंडर ये है कि UPSC 2021 और epfo 2020 का कंप्लीट पेड ग्रुप चल रहा है, जिसमें कि आपको टेस्ट सीरीज मिलती है। टेस्ट सीरीज में सेक्शनल टेस्ट होता है, फुल लेंथ टेस्ट होता है और वीकली टेस्ट होता है, और कई सारे एमसीक्यूज आप लोगों को प्रैक्टिस करने के लिए दिए जाते हैं। साथ ही स्टडी मटेरियल कंप्लीट आप लोग को दिया जाता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही। इसके अलावा और कुछ भी आपको नहीं पढ़ना है, कहीं से भी कुछ भी देखने की जरूरत नहीं, पूरा आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में दिया जाएगा। और साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट, जैसे कि आपने आज देखा होगा, एक डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप है हमारा, उसमें एक मैंने अब नई पहल चलाई है UPSC के लिए, सिर्फ एक्सक्लूसिवली UPSC के जो हमारे एस्पिरेंट पेड ग्रुप के मेंबर्स हैं उनके लिए, कि वो लोग का मैं जो हूँ पर्सनल अपना उनके लिए टाइम टेबल बना के दूंगा, ताकि कोई भी असमंजस में वो लोग ना पढ़ें और एक बेहतर गाइडेंस के साथ, पर्सनल गाइडेंस के साथ वो आगे बढ़ें UPSC एग्जाम्स को पार करने। तो आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं और इन सब जो है test series, study material, personal guidance का लाभ उठाना चाहते हैं, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके। ठीक, पहला जो हमारा आज का टॉपिक है इंडिया और पोलैंड के रिलेशनशिप से है। ठीक, पोलैंड जो है ने इंडिया को बुलाया है, मतलब मोदी जी को, ये अभी जून में, मई में जो है उन्होंने बुलाया है आपका यूरोपियन यूनियन इंडिया का समिट है उसके लिए, और जी सेवन ग्रुप की मीटिंग हो रही है उसके लिए। ठीक, जी सेवन ग्रुप क्या है, इससे रिलेटेड हम लोग ऑलरेडी जो है नोट्स और वो सब कर चुके हैं, तो एक बार उसको आज आप लोगों को क्या करना है, रिवाइज करना है। ठीक, और यहाँ पे क्या है कि कोविड वोविड होने की वजह से जो है ट्रेवल बबल बनाया जाएगा और उसके बाद जो है डायरेक्ट फ्लाइट जो है फिर से चालू करी जाएगी, जो कि सस्पेंडेड थी पिछले एक साल से। तो अब मतलब कि अब वर्चुअल वर्चुअल ख़त्म, अब मोदी जी खुद फिर से टहलेंगे, ठीक है, और वो मतलब खुद से जाएंगे, ऑफलाइन होगा, वर्चुअल नहीं होगा। मिनिस्टर कई सारे जो है, अब यहाँ पे कह रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी जी जो है वो यूरोपीय संघ, ठीक, भारत शिखर सम्मेलन 8 मई को जो होने वाला 2021 को, उसके लिए पुर्तगाल जाएंगे। उसके बाद जी सेवन की जो समूह की बैठक है उसके लिए कॉर्नवल यूनाइटेड किंगडम में 11 से 13 जून 2021 में जाएंगे मोदी जी, ठीक। देखिए अब यहाँ पे यह है कि there is a similarity perception of two countries, मतलब देखो पोलैंड और इंडिया दोनों लोग ही किसके औपनिवेशिक काल के जो है वो रहे, उनके मतलब औपनिवेशिक काल से जो है जूझते रहे, कॉलोनिज्म हो जाए, इम्पीरियलिज्म हो जाए यानी कि साम्राज्यवाद, ठीक, या फिर नस्लवाद, तो दोनों के बीच में सिमिलैरिटी है। पोलैंड भी चिढ़ता है, इंडिया भी चिढ़ता है, अपोज करता है इन चीज़ों, इन चीज़ों को। साथ ही साथ जो है पोलैंड ने जो है चूज़ किया डेमोक्रेटिक गवर्नेंस उन्नीस सौ नवासी में, और डिप्लोमेटिक रिलेशन इंडिया और इंडिया और पोलैंड के जो है उन्नीस सौ चौवन में हो गए, और इंडिया ने अपनी एम्बेसी बनाई वॉर्सा में 1957 में। आप लोग के लिए एक क्वेश्चन आज का पहला ये है कि वॉर्सा पैक्ट, मैं बता चुका हूँ कई बार, ये वॉर्सा पैक्ट क्या है, किससे संबंधित है, कमेंट करके जो बताइए, क्योंकि जो आंसर देगा वो सिलेक्शन जरूर लेगा, अपनी जो है ब्रेन्स की मसल्स को मजबूत करेगा, ठीक। काफ़ी मतलब जो है राजनीतिक तौर पे भी देखा जाए तो काफ़ी कॉर्डियल रिलेशनशिप है, और इंडिया जब से पोलैंड ने यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन किया है 2004 से, तो तब से जो है इकोनॉमिक जो है काफ़ी इंडिया का जो है सेंट्रल यूरोप में देखा जाए तो इकोनॉमिक पार्टनर बन गया है पोलैंड, ठीक। यूरोपियन यूनियन क्या है, ठीक, एक तरीके का जो है इकोनॉमिक मार्केट का यूनियन है। एक कंट्री से कई सारी कंट्री ने मिलकर यूरोपियन यूनियन बनाया है, इसमें मार्केट को मतलब कॉमन मार्केट एक तरीके बना दिया है। एक कंट्री से दूसरे कंट्री में गुड्स और सर्विसेज जाते हैं, लोग जाते हैं, तो उनको मतलब एक ही कंट्री के अंतर देखा ऐसा, जैसे कि यूपी से महाराष्ट्र आप जा रहे हो, ठीक, और वहाँ पे क्या है कि कोई भी जा रहा है, गुड जा रहा है, तो कोई कस्टम वस्टम इसे नहीं लगता है, एक कॉमन मार्केट बनाया गया है, ये वाली बात है। लेकिन पॉलिटिकली फाइनेंशियली तो, तो वो हो गए हैं, वित्तीय तौर पे तो इंटीग्रेट हो गए हैं, लेकिन आपका पॉलिटिकली जो है इंटीग्रेट नहीं है, इसकी वजह से कई बार प्रॉब्लम होती रहती है, ठीक। आप लोग को ये डिफरेंस बताना, यूरोपियन यूनियन और यूरोजोन में क्या डिफरेंस है, कितने कंट्रीज़ हैं और क्या क्या मेन डिफरेंस है। आप लोग के लिए आज का जो है होमवर्क है। आर्थिक और वाणिज्यिक संबंध अगर देखा जाए तो पोलैंड इंडिया का, इंडिया का लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है पोलैंड सेंट्रल यूरोपियन में, ठीक है। और जो है एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन भी इंडिया काफ़ी एक्सपोर्ट करता है। इसमें कई सारा डेटा दिया हुआ है कि लास्ट दस सालों में देखा जाए तो सेवन टाइम, सात गुना जो है बायलैटरल ट्रेड दोनों के बीच में द्विपक्षीय जो व्यापार है वो बढ़ा है। और एक्सपोर्ट जो होता है इंडिया से पोलैंड को 2019 देखा जाए तो इंडिया के टोटल जो एक्सपोर्ट था उसका दशमलव चार आठ प्रतिशत ही था। और इंडिया का जो भी इंपोर्ट होता है टोटल के इंडिया का, वो जो पोलैंड से आया आयात हुआ वो zero point one five percent ही हुआ, ठीक। सिंपल सिंपल यहाँ पे फैक्ट्स है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। और दो हज़ार चार, दो हज़ार से लेकर 2019 तक देखा है तो टोटल यूएसडी छः सौ बहत्तर डॉलर का एफडीआई किया गया है पोलैंड की तरफ से, और वहीं इंडिया ने तीन बिलियन डॉलर का पोलैंड में निवेश किया है। सेक्टोरल अगर कोलैबोरेशन देखें, क्षेत्रीय सहयोग, तो इंडिया और जो है पोलैंड जो है उसके पास world class food processing technology बहुत अच्छी है। तो ये जब जीएस पेपर थ्री जो है हमारा मेंस का, उसमें अगर देखोगे अगर आप, तो जब फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज की बात करेंगे तो हम ये भी एक सजेशन लिख सकते हैं कि पोलैंड के साथ बढ़ते हमारे सौहार्दपूर्ण रिश्तों की वजह से हम जो है फूड प्रोसेसिंग technology को जो है आगे बढ़ सकते हैं और काफ़ी इसका जो है फ़ायदा उठा सकते हैं। और अगर फूड प्रोसेसिंग technology को मतलब इंडस्ट्रीज़ को हम बढ़ावा देंगे तो जो हम लोग की agriculture economy है वहाँ से फिर हम इंडस्ट्रियल की तरफ बढ़ेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा जो है रोज़गार बढ़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है गरीबी रेखा के बाहर आएंगे। तो इस तरीके से आप जोड़ के इंटरलिंक करके आंसर में लिख सकते हैं, ठीक। साथ ही साथ कंजर्वेशन और स्टोरेज technology भी बहुत अच्छी है पोलैंड के पास में। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जो है इंडिया जो है वो आपका फ्रूट, डेयरी और एग्रो प्रोडक्ट्स का है। और कई एक एमओयू भी साइन किया गया दो हज़ार उन्नीस में, जिसमें कि एक आ गया कि हमें बायलैटरल कोऑपरेशन बढ़ाना है कोल और माइनिंग सेक्टर में, ठीक, पोलैंड और इन दोनों के बीच में। और प्रेजेंटली जो ओवरऑल पॉलिश का टेक्सटाइल और अपैरल का इंपोर्ट है, मतलब पॉलिश पोलैंड में जो इंपोर्ट हो रहा है कपड़े और इन सब का चीज़ों का, वो तीन दशमलव सात थ्री है इंडिया की तरफ से, ठीक। दो हज़ार सत्रह में देखा जाए तो agriculture और टेक्निकल और इंस्टीट्यूशनल कोऑपरेशन किया गया है इंडिया और पोलैंड के बीच में। और प्रेजेंटली देखा है तो तीस से चालीस परसेंट ऑफ गुड्स एक्सपोर्ट जो किए जाते हैं बाय इंडिया टू पोलैंड और री एक्सपोर्टेड टू अदर। अब देखो इंडिया जो है मान लीजिए सौ रुपये का जो है वो करता है एक्सपोर्ट किया उसने पोलैंड को, उसमें से तीस से चालीस परसेंट जो है गुड्स जो एक्सपोर्ट हुए थे पोलैंड में वो जो है यूरोप में चले जाता। तो एक तरीके से पोलैंड जो है यहाँ पे एक मतलब पाइपलाइन की तरह काम करता है यूरोपियन कंट्रीज़ में पहुँचने के लिए। तेरह in India Indian information technology कंपनियां जो है पोलैंड में एक्टिव है। और कल्चरल और एजुकेशनल रिलेशन भी है, स्ट्रॉन्ग ट्रेडिशन है इंडोलॉजी स्टडी का। इंडोलॉजी स्टडी क्या होता है? भारत की सभ्यता, कल्चर, लैंग्वेज, इन सब की जानकारी, इन सब के बारे में पढ़ने को जो इंडियन स्टडीज़ को करने के लिए जो हम क्या कहते हैं इंडोलॉजी बोलते हैं। ध्यान रखना, अलग से ही पूछ सकता है। पॉलिश जो है, कई सारे जो पॉलिश के स्कॉलर्स थे उन्होंने संस्कृत को जो टेक्स्ट थे, लिटरेचर था, उनको पॉलिश लैंग्वेज में चेंज किया। और ये भी नाइनटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी कब होती है आपकी? अठारह सौ एक से लेकर उन्नीस सौ तक, ये नाइनटीन सेंचुरी कहलाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है एक सौ डेढ़ सौ जो बर्थ एनिवर्सरी था गांधी जी का, उसमें पॉलिश ने जो है एक अपना कमेमोरेटिव स्टाम्प, स्टाम्प भी, टिकट, डाक टिकट भी जाहिर किया है वो है। और इक्कीस सिटी में पोलैंड की जो है इक्कीस जून दो हज़ार पाँच को जब इंटरनेशनल, पहला इंटरनेशनल डे ऑफ योगा था तो उसको मनाया गया था। अब देखो ये यहाँ पे डायग्राम है, यहाँ पे मैप है, मानचित्र है आपका, कौन कौन सी कंट्रियों से घिरा हुआ है। जर्मनी, जर्मनी आप लोग को पता होगा वर्ल्ड वॉर के टाइम पर ठीक, वर्ल्ड वॉर के टाइम पर जब आपका ये थे वर्ल्ड वॉर टू में, तो हिटलर ने पोलैंड पे जो है हमला कर दिया था और पोलैंड को बचाने के लिए फिर जो है ब्रिटेन आ गया और उसके बाद फिर वर्ल्ड वॉर टू चालू हो गया था। ठीक, तो देखो जर्मनी, चेक रिपब्लिक, स्लोवाकिया और यूक्रेन, बेलारूस, लिथुआनिया और ब्राजील, ये रशिया भी है, ध्यान रखना। ठीक, बाल्टिक सी से भी ये टच करता है। ठीक, तो इस तरीके से पहले हमारा टॉपिक खत्म होता है, थोड़ा लंबा था लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे आप लोग आईआर में क्या पढ़ना चाहिए ये भी आप समझ सकते हो। अगला जो टॉपिक हमारा है वो क्या है, कॉन्टेक्स्ट समझेंगे, उसके बाद समझेंगे कि क्या कॉन्सेप्ट है। वेनेजुएला के नागरिकों को Colombia में अस्थायी वैधानिक दर्जा देने की बात मान ली है। अब देखिए Colombia के जो प्रेसिडेंट हैं, Colombia भी, वेनेजुएला भी, ये सब क्या है, साउथ अमेरिका के जो है, जिसमें ब्राज़ील हो गया, पेरू हो गया, बोलीविया हो गया, वेनेजुएला हो गया, अर्जेंटीना हो गया, चिली हो गया, Colombia हो गया, ये सब जो है फ्रेंच गुयाना हो गया, ये सारे कंट्रीज किसमें है, साउथ अमेरिका में। ठीक, अब यहाँ पे क्या है, वेनेजुएला में, अच्छा पहले कंटेक्स्ट बता देता हूँ। इवान दुक करके एक हैं, उन्होंने कहा है कि हम वेनेजुएला से जो लोग हमारे आए हैं उनको हम टेम्परेरी मतलब अस्थायी संरक्षित स्टेटस दे देते हैं अगले दस सालों के लिए। और ये काफ़ी हिस्टोरिक डिसीजन माना जा रहा है। और इसी में ये कहा जा रहा है कि ये डिसीजन करीबन जो सत्रह लाख वेनेजुएलियन हैं जो कि Colombia में आ गए उनको वो जो है मदद करेगा। अब देखो हुआ क्या है, वहाँ पे मडूरो नाम के एक प्रेसिडेंट हैं, मडूरो, ठीक, कहाँ पे, वेनेजुएला में। वहाँ पे क्या हुआ कि वेनेजुएला में ये 2013 में आए और उसके बाद जो धीरे धीरे काफ़ी उन्होंने वो किया, तो इकोनॉमिक जो स्थिति थी वो बहुत ही ज़्यादा बिगड़ गई वेनेजुएला में। मतलब हाइपर इन्फ्लेशन हो गया। हाइपर इन्फ्लेशन समझते हो, इन्फ्लेशन हो गया, मुद्रास्फीति मतलब कि महंगाई दर, मतलब जैसे इंडिया में होता है ना छः परसेंट हो गई, हो अल्लाह मच गया। हाइपर इन्फ्लेशन मतलब समझ रहे हो, मतलब हज़ार गुना, हज़ार परसेंट हो गई, इतनी ज़्यादा इन्फ्लेशन हो गई। मतलब मैं कूड़ों के दाम, मतलब गट्ठर बना के जो है नोट दिए जाते हैं किसी चीज़ को खरीदने के लिए। और इसमें क्या हुआ, जब इकोनॉमिक स्थिति बिगड़ी तो क्राइम भी बढ़ गया, लोग चोरी चकारी इन सब पे मारधाड़ पे उतर आए और जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई। और लोग फिर मदुरो ने जो है दोबारा फिर इनका इलेक्शन हुआ, दोबारा जो इलेक्शन हुआ तो ये कहा जाता है कि इन्होंने मतलब धांधली करी और धांधली करके फिर से ये बन गए, बल्कि गवर्नमेंट मतलब पब्लिक ने इनको नहीं चाहता कि आए क्योंकि इतना बुरी हालत पहले ही थी, लेकिन ये आ गए। और इसमें ये कहा, इन्होंने क्या कहा मदुरो ने कि भैया यूएसए हमारे पीछे पड़ा हुआ है, यूएसए ने कई सारे प्रतिबंध लगा दिए, उसकी वजह से हम लोग बर्बाद हो गए, यूएसए मेन कल्प्रिट है और यूएसए ही मेरे खिलाफ और मतलब स्वदेशी गवर्नमेंट के खिलाफ जो है आ, वो कर रहा है, मतलब लोगों को भड़का रहा है, लड़वा रहा है और जो है इनस्टेबिलिटी पैदा करना चाहता है ताकि यूएसए जो है राज कर सके साउथ अमेरिका पे फिर से या फिर जो है वेनेजुएला पे। तो ये मदुरो का कहना है। और जो भी हो, इसके चक्कर में क्या हुआ, जब ये लड़ाई धड़ाई और सब बहुत ज़्यादा हुआ तो उसकी वजह से जो है कई लोग जो है दौड़ के फ्लड भी किया उन्होंने, कंट्री से निकल गए और वो Colombia में चले गए। तो Colombia कई सारी कंट्रीज में गए, Colombia में इन्होंने ये कह दिया कि जो लोग हमारे यहाँ आए हैं उनको हम अस्थायी प्रोटेक्टेड स्टेटस अगले दस साल के लिए देने के लिए तैयार है। This is the whole story जो कि यहाँ पर इसमें दे रखी है। ठीक, और ये परमिशन दी गई जो लोग भी इकतीस जनवरी के पहले आए उनके लिए है, और legal status दिया जाएगा, परमिशन रहेगी, स्टे कर सकते हैं। और वेनेजुएला में ये कहा जा रहा है कि डोमिनेंस हो गया है डिक्टेटरशिप का, तानाशाही वहाँ चल रही है। और रीज़न, रीज़न क्या है कि वेनेजुएला सिटीजन जो है फ्ली कर रहे हैं कंट्री को, क्योंकि पॉलिटिकल क्राइसिस हो गई, दो राइवल पॉलिटिशियन जो है वो कह रहे हैं कि हम जो है लेजिटिमेट लीडर हैं। एक दूसरा जो है मडुरो के अलावा दूसरा वाला जो है वो यूएसए की तरफ से प्रायोजित है, ऐसा बोला जाता है, उनका नाम भी बताऊंगा। एक अथॉरिटेरियन जो है आपका ये बंदा मदुरो, ये यूनियन यूनाइटेड सोशल सोशलिस्ट पार्टी का है, 2013 में है, वही सारी बात है। और ह्यूगो चावेज जो थे उनके बाद आया था और मदुरो। और अब क्या है कि कई सारे ग्लोबल बूम 2010 में क्या हुआ कि ग्लोबल बूम ख़त्म हो गया कम्युनिटीज़ का, उसके बाद से कंट्री इनकी इकोनॉमिक क्राइसिस में आ गई। 2014 में जो है आपका बहुत ही बुरा हाल हो गया। और मदुरो ने फिर जनवरी 2019 में फिर से इलेक्शन जीत लिया, जिसको जो है लोग कह रहे हैं कि, और बाकी जो दूसरा लीडर था जो लड़ रहा था वो कह रहा था कि भैया नहीं ये ठीक नहीं है। वे वैसा ही है जैसे कि अभी देख रहे थे आप, ट्रम्पू ने क्या किया, कैपिटल कैपिटल हिल जो है वहाँ की जो संसद है अमेरिका की, वहाँ जाके वो अल्लाह कटवा दिया था ना, वैसे ही है बस वहाँ पे, लेकिन संभल गया मामला, यहाँ पे नहीं संभल पाया। यहाँ पे जो दूसरा लीडर था उसने कहा अरे यार ये तो गलत, इसने धांधली करी है इलेक्शन में और ये सारी चीज़ें हैं, और पब्लिक को भी ऐसा लगता है, ठीक। और पब्लिक का जब ट्रस्ट कम होता है तो ऐसे ही होता है, जो लोग नेता वेता जो है अपना हीरो बन के टहलते थे उनकी पिटाई होती है फिर हर जगह गली मोहल्लों में, ठीक। तो अब नेता क्या करते हैं, बचने बचने के लिए जो है आर्मी का यूज़ करते हैं, ये वाली सही बात है। अब मैं जब ब्रिटिशर्स भी थे इंडिया में तो आप लोगों को भी पता होगा, एक बहुत बड़ा कारण यह था कि ब्रिटिशर्स आखिरी में चले गए इंडिया से उन्नीस सौ सैंतालीस में, इसलिए क्योंकि रॉयल नेवी रिवोल्ट और आर्मी रिवोल्ट, इन सब का जो रिवोल्ट हो गया, उनको लगा कि यार अब हमारे साथ अब आर्मी ही नहीं है जिसके बलबूते हमने पूरे इंडिया पे जो है कब्जा किया, तो अब यहाँ से निकल लेने में ही जो है भलाई होगी, ठीक। तो ये सारी बात है, थोड़ा सा इंटरलिंक करके पढ़ेंगे तो मज़ा आ जाएगा। और यहाँ पे मदुरो जो है यूएस सैंक्शन को ब्लेम करता है, बोलता है for inflation, food, medicine, electricity, मतलब कुछ आता ही नहीं, बहुत बुरा हाल हो गया मतलब। और यहाँ पे तक कि यहाँ कहा जा रहा है कि नब्बे परसेंट लोग जो है गरीबी रेखा के नीचे आ गए हैं वेनेजुएला में। और जो इलेक्शन जो है फ्रॉड होता है, दूसरे कौन है, गाइडियो, गाइडो जो है, इन्होंने कहा है कि मैं हूँ लेजिटिमेट लीडर, मडुरो उनको नहीं मानता। नब्बे परसेंट से ज़्यादा लोग जो है पॉवर्टी में रह रहे हैं अप्रैल 2019 से। और ये चार दशमलव आठ मिलियन वेनेजुएला जो है वो से जो है भाग गए लोग अलग अलग कंट्रीज़ में, ठीक। तो ये वाली न्यूज़ थी हमारी वेनेजुएला साउथ अमेरिका से। साउथ अमेरिका की आप लोग ने पहले जिन्होंने कर ली थी मैंने बोलने पर, ठीक, लैटिन अमेरिका की मैंने आप लोग से कराई थी, तो वाली मैपिंग एक्सरसाइज जिसने कर ली थी वो ठीक है, जो नहीं किए हैं और जिन्होंने कर ली थी वो तो रिवाइज कर ले, जो नहीं किए हैं वो आज कर सकते हैं। मकर रेखा और इन सब का भी ध्यान रखना, विषुवत रेखा, ये दोनों पार होती है वहाँ से।
अगला जो हमारा टॉपिक है वो है कि जो भा, मतलब भारत में लॉकडाउन हुआ और उसकी वजह से स्कूल बंद हुए तो उसकी वजह से स्टूडेंट्स पर काफ़ी आधारभूत क्षमताओं पर प्रभाव पड़ा है। वो क्या हुआ ये बात जानने की कोशिश करी है अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी ने, और इसमें ये बताया कि कोविड नाइन्टीन की वजह से कैप जो स्टूडेंट्स की कैपेसिटी है स्टडी करने की वो काफ़ी कम कम हुई है, और इसका स्टडी का नाम रखा गया है महामारी के दौरान सीखने का नुकसान, यानी कि loss of learning during the pandemic. अब यहाँ पे तो चिल्ड्रन जो है उन्होंने ये कह रहे हैं कि एक तो उन्होंने रेगुलर क्लासेस ये सब तो मिस करी करी, साथ ही साथ जो कुछ भी उन्होंने पिछले साल में पढ़ा था वो भी भूल गए। <laughs> ये बात कह रही है, ये स्टडी बोल रही, मैं नहीं बोल रहा हूँ। और ये कह रहे हैं कि बानवे परसेंट तक स्टूडेंट का ये कहना है जो कि दो से दो से छः छठी कक्षा तक रहते हैं, पढ़ते हैं, टू क्लासेस टू टू सिक्स, उन्होंने कहा कि we have lost one at least one specific foundational ability, एक विशिष्ट मूलभूत क्षमता खो दी है कम से कम पिछले वर्षों में जो उन्होंने हासिल की थी। और ऐसा ही हाल जो है मैथमेटिक्स के साथ भी है, बयासी परसेंट के बच्चों का। Foundational एबिलिटी होती क्या है भैया? लर्निंग करना, रीडिंग करना, एडिंग सब्ट्रैक्टिंग, बेसिक कैपेसिटीज़ को पढ़ना, पैसेज को समझना, ठीक है ना, किसी परिच्छेद को समझते हुए पढ़ना, जोड़ घटाओ आदि बुनियादी क्षमताओं के कुछ उदाहरण हैं। अब मैथमेटिक्स में क्या होता है कि भैया कुछ ये पहचानना कि कौन सा सिंगल डिजिट नंबर है, कौन सा डबल डिजिट नंबर है, क्या किस तरह के अर्थमेटिक ऑपरेशन करना है, बेसिक अर्थमेटिक ऑपरेशन करना है, विभिन्न गणितीय सम, समस्याओं को हल करने के लिए बुनियादी अंक गणितीय विधि का उपयोग करना और आंकड़ों की समझ तथा आरेखण की मूलभूत क्षमताओं का हिस्सा होता है। ठीक, चैलेंजेस आगे क्या है कि स्कूल जब चालू होंगे दोबारा से तो जो टीचर्स को ज़्यादा टाइम देना चाहिए, छुट्टियाँ वुट्टियाँ बंद करनी चाहिए और जो है स्टेट्स को एक साथ जो है काम करना चाहिए। यही चीज़ में बताइए कि ending the holiday, school open करो और 2021 का जो है एक्सटेंड कर दो कोर्स, ये वाली बात है। अगला जो हमारा टॉपिक है इंपॉर्टेंट वो है कि विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 से इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी पूछ चुके थे, लेकिन आज इसको जो है मैं थोड़ा सा और जो है डिटेल में समझाऊंगा। इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट किया World Sustainable Development Summit 2021 का, कहाँ पर? अब देखिए वर्चुअल हुआ था ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, और ये 10 फरवरी किया। और ये कौन करवाता है? टेरी कराता है। टेरी ते मतलब ये जो है the energy resources institute Delhi, ठीक। और इसमें देखो इसकी थीम जो है वो क्या है आ, कि redefining our common future, safe and secure environment for all, अपने साझा भविष्य को पुनः परिभाषित करना सभी के लिए संरक्षित और सुरक्षित वातावरण है, ये बात उन्होंने कही यहाँ पर। ये थीम रखी गई है इस साल की।
इस साल का जो बीसवां एडिशन था, ठीक है, World Sustainable Development Summit का, वो ऑर्गेनाइज किया गया 2021 में। और ये अकेला एक ऐसा समिट है, ध्यान दीजिएगा, जो कि विकासशील देश करवाते हैं किसी ग्लोबल मुद्दे पर, यानी कि this is the only summit to be held in developing countries on global issues. ठीक है, तो द, ये जो समिट है लॉन्ग टर्म सोल्यूशन देता है जो भी ग्लोबल कम्युनिटी के लिए जो है इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि क्लाइमेट चेंज और ये सारी चीज़ें हैं, और सही कई सारे जो है लीडर्स और उन सबको बुलाता है। ठीक, ये जो पहले क्या है दिल्ली Sustainable Development Summit होता था, उसी को 2000 जो एक में चालू हुआ था, उसी को बाद में ग्लोबल जो है आपका Sustainable Development Summit हो गया। सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि सतत विकास जो है इसका बहुत बड़ा वो है। ठीक, तो आज आप लोगों के लिए फिर से <laughs> सतत विकास से बता दूं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है इससे संबंधित नहीं, अलग से आप लोगों के लिए होमवर्क है। इसमें सत्रह गोल टारगेट्स हैं, गोल्स हैं सॉरी, और एक सौ उनहत्तर टारगेट्स हैं। ठीक, और आपका यू एन ये आपका एस डी एस एन इसको करता है। ठीक है, और ये इससे रिलेटेड जो है क्या क्या गोल हैं उनके नाम आपको याद होना चाहिए। पहला पॉवर्टी है, हंगर है, कैसे क्या है, कहाँ तक है, ये सारे आपको याद होने चाहिए। और आपका इंडिया में बता दूं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को कार्यान्वयन मतलब नोडल एजेंसी कौन सी है, नीति आयोग है। नीति आयोग क्या करता है कि एसडीजी गोल्स में क्या है, कितना प्रोग्रेस हो रही है, क्या नहीं हो रही है, इस सबको देखता है। और साथ ही साथ किस गोल को किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत होना चाहिए, इसकी मैपिंग भी नीति आयोग ही यहाँ पे करता है। तो देख रेख जो है इंडिया में एसडीजी गोल से रिलेटेड कौन पहले करता है, नीति आयोग, फिर ये वाली चीज़ है। ठीक, इस पे आप लोग को नोट्स आज यहाँ पे लिखना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। ठीक, जो लोग हमारे पेड ग्रुप में हैं वो तो है ही है, जो लोग पेड ग्रुप में नहीं है हमारे फ्री का जो चैनल है ओनली upsc करके टेलीग्राम चैनल, उस पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपस में आप लोग डिस्कस कर सकते हैं। ठीक, और पेड ग्रुप में मैं यहाँ पे इवेलुएट करके आप लोग को बताऊंगा क्या गलत है क्या सही है। प्राइम मिनिस्टर ने जो क्या कहा ये समझ लेते हैं कि भैया उत्तराखंड में जो चमोली डिस्ट्रिक्ट में एवलांच आ गया था, ठीक है, हिम हिम स्खलन जो आ गया था, उसकी वजह से काफ़ी लोगों की मृत्यु हो गई। दो हाइड्रो पावर प्लांट, एक ब्रिज और काफ़ी जान माल का नुकसान हुआ है। और इंडिया ये भी कहता है जो एमिशन इंटेंसिटी है जीडीपी की, उसको हम तैंतीस से पैंतीस प्रतिशत तक हमें कम करना है 2005 के लेवल से। ठीक है ना, तो मैंने उत्सर्जन तीव्रता, ठीक है, उत्सर्जन का अमाउंट नहीं है, ये नहीं कह रहा है कि एक हज़ार टन जो है हमको सी ओ टू कम करना है। पहले उत्सर्जन की क्षमता मान लो जो है सत्तर, मैं खाली उससे एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, सत्तर मतलब जो है टन होती थी प्रति घंटा अगर रिलीज होती थी कहीं से, तो अब जो है उसको तीस से अगर मान लो पहले सौ होती थी, जैसे इजी रहेगा आप लोग के लिए, तो उसको तैंतीस से पैंतीस परसेंट तक कम करना है 2005 में मान लीजिए के लेवल से, 2005 के लेवल पे मान लीजिए सौ होती थी, ठीक है, तो आज 2021 में अगर जब हम खड़े हैं तो हमें ये कोशिश करनी है, वैसे 2030 तक हमें ये अलग प्राप्त करना है कि जो इंटेंसिटी है हंड्रेड टन पर आवर था मान लो, तो अब हम इसको क्या करें, हम इसको कम करके जो है आपका पैंसठ पैंसठ प्रतिशत तक कर दें, ठीक, ये पैंसठ टन पर आवर कर दें। ये चीज़ समझ में आ गई, ये इसको कहते हैं एमिशन इंटेंसिटी, ना कि जो है एमिशन को ही टन में जोड़ के बता रहे हैं। रेट को कम करना है, इंटेंसिटी तीव्रता को कम करना है, ठीक। रिन्यूएबल एनर्जी जो है काफ़ी मोमेंटम है इंडिया में। अब नया गोल क्या आ गया है कि हमें स्टेब्लिश करना है 450 गीगावाट जो है नवीन ऊर्जा या फिर ये जो है आपकी अक्षय ऊर्जा renewable energy generation capacity by 2030, ठीक। अब ये कॉन्फ्रेंस में कौन कौन मौजूद थे, कई सारे नाम हैं, इनके नाम आप लोग देख सकते हैं। इसको कराया किसने, टेरी, टेरी जो उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था, पहले इसको टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट बोला जाता था, अब इसको the energy research energy and resource institute यानी कि ऊर्जा और संसाधन संस्थान अनुसंधान भी बोला जाता है। और ये एक इंडिपेंडेंट स्वतंत्र मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आपका रिसर्च, ठीक, आपका जो है अनुसंधान, सॉरी रिसर्च, रिसर्च अनुसंधान ये सारी चीज़ें करता है, पॉलिसी कंसल्टिंग, ठीक, इम्प्लीमेंटेशन के, के आपका जो है कैपेबिलिटी इन सब के रिलेटेड है, ठीक। नीति परामर्श कार्यान्वयन क्षमताओं से युक्त एक स्वतंत्र बहुआयामी संगठन है। और चार पिछले चार दशकों में देखा है तो टेरी ने अपने आप को बहुत साबित किया है थिंक टैंक, थिंक टैंक की तरह, रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरह, किसमें, एनर्जी, ऊर्जा, क्लाइमेट चेंज, ठीक है, आपका जो है क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन और सस्टेनेबिलिटी से संबंधित। इंडिया पैसिफिक से रिलेटेड जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं। इंडिया, अब देखिए कंटेक्स्ट क्या है कि रिसेंटली क्या हुआ है, इंडिया ने अपने आप को हैज बीन, इंडिया को डिस्क्राइब किया गया है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्टनर है यूएस का Indo-Pacific region में, ठीक। Indo-Pacific region क्या है आपका, ये अगर अफ्रीका है, ये आपका इंडिया है और ये ऑस्ट्रेलिया हटा के, और ये आपका साउथ अमेरिका है, तो ये इंडियन ओशियन, अरब सागर, बे ऑफ बंगाल और ये पैसिफिक ओशन और यहाँ पे साउथ चाइना सी इसको करते पैसिफिक प्रशांत महासागर है और ये पूरा जोड़ लें तो ये पूरा एरिया जो है इसको क्या बोलते हैं, Indo-Pacific region बोलते हैं। और इसमें कह रहा है कि इंडिया का काफ़ी ग्लोबल लीडिंग रोल है, नेट security प्रोवाइडर हम देखते हैं इंडिया को Indo-Pacific region में। Indo-Pacific region जो है यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। मेन मेन चीज़ जो है बता देता हूँ, यहाँ से आपका जो है एनर्जी के रिसोर्सेज जो हैं जैसे क्रूड ऑयल और ये सारी चीज़ें का ट्रांसपोर्ट पानी के ज़रिए बहुत ज़्यादा होता है, मैरीटाइम के ज़रिए। साउथ चाइना सी से होता है जो जिस पर जो है चाइना अपनी धाक जमाता है, तो चाइना को कंटेन करने के लिए, चाइना को रोकने के लिए जो है एक तरफा जो अपना ये दादागिरी दिखाता है उसको रोकने के लिए भी Indo-Pacific region बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका क्वाड बनाया जा रहा है, बन चुका है एक्चुअली, इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया का चाइना को रोकने के लिए, ठीक। और यहाँ पे जो है डेमोक्रेसी को बढ़ाने के लिए भी बात की जा रही है, जैसे चाइना वाइना और ये सब क्या है, ये आपके कम्युनिस्ट कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो इस सब चीज़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक, और फ्री मतलब कोई भी कहीं से भी उड़ सकता है, जा सकता है इंटरनेशनल वाटर्स में, और उड़ के भी मतलब एयरलाइन एयरलाइन जा सकती हैं। आपका इंडो पैसिफिक रीजन में इन सब के लिए बात होती है, ये सारी बात है इसमें। ठीक, वास्ट इंडियन ओशन है, इसमें जो है आपका ईस्टर्न यानी कि जो पूर्वी अफ्रीकी तट, हिंदी हिंद महासागर तथा पश्चिमी एवं मध्य प्रशांत महासागर जो है मिलकर इंडो पैसिफिक क्षेत्र बनाया जाता है। साउथ चाइना सी भी इसमें इंक्लूडेड है और ये दिखाता है security और कॉमर्स से रिलेटेड जी मतलब कि आपका सुरक्षा और वाणिज्य से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Indo-Pacific region में जो है पीस और प्रॉस्पेरिटी यानी कि आपका शांति और समृद्धि को बढ़ावा देने की बात की जाती है। बात तो हमेशा शांति और समृद्धि की की जाती है, लेकिन लोग अपनी रोटियां बेलते रहते हैं, ये वाली बात है। यूएसए आज हमारी बड़ी मदद कर रहा है क्योंकि उसकी ज़रूरत है, कल करेगा नहीं करेगा। पिछले आपने देखा है उन्नीस सौ इकहत्तर के वॉर में मैंने आप लोग बताया था, बांग्लादेश के खिलाफ मतलब बांग्लादेश ना बने, पाकिस्तान के सपोर्ट में इंडिया के खिलाफ जो है अपना सेवेंथ फ्लीट ये घुमा दी थी वियतनाम की तरफ से यूएसए ने इंडिया के खिलाफ। ठीक, ये तो यूएसएसआर था कि उससे हमारे जो है इंदिरा गांधी ने जाके पैक्ट कर लिया था, तो उन्होंने ये था कि अगर हमारे ऊपर कोई अटैक करेगा तो यूएसएसआर भी सामने आ जाएगा हमारी मदद के लिए, इसलिए यूएसए जो है भग गया और फिर वापस नहीं आया। ठीक, ये वाली बात है। इंडिया का स्ट्रेटेजिक पोजीशन है freedom of navigation, rule based order, stable trade environment, ये सब की बात करी जा रही है, यानी कि नौ परिवहन की स्वतंत्रता, कानून आधारित व्यवस्था का पालन करना तथा व्यापार हेतु सुव्यवस्थित माहौल का निर्माण करने हेतु जो है हम लोग Indo-Pacific region को बहुत ज़्यादा महत्व दे रहे हैं। मतलब जब मतलब पानी के रास्ते से, हवा के रास्ते से सब लोग कोई भी जाए आए, ये कोई उसको रोके ना। और कई कई सारा पॉपुलेशन है इसमें। देखा जाए तो देखो पूरी वर्ल्ड के सबसे बड़ा सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री कौन है? चाइना। इंडिया का मतलब दुनिया का सबसे पॉपुलस डेमोक्रेटिक कौन है कंट्री? इंडिया। और दुनिया के सबसे ज़्यादा पॉपुलस मुस्लिम मेजोरिटी वाला कंट्री कौन है? इंडोनेशिया। ये सब इंडो पैसिफिक इसमें ही है। तो जियो पॉलिटिकली अगर देखा जाए आपका भू राजनीतिक दृष्टि से तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक, ये सारे पॉइंट्स आप लोग लिख सकते हो, आपको प्रीलिम्स में भी यूपीएससी पूछ सकता है। ये मत समझना कि ये जो मेंस का है तो इसको प्रीलिम्स नहीं आ सकता। ये जो स्टेटमेंट है इन्हीं को खोद के निकालता है वहां से प्रीलिम्स का स्टेटमेंट, ठीक है ना। तो ये मत समझना कि जो है खाली कोई एक जो है बिल्कुल दीवार खींची हुई है कि ये जो है इस एग्जाम का, ये उस एग्जाम का, और जो है ये प्रीलिम्स का, ये मेंस का है। ठीक, वो अगर आप लोग civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आपको काफ़ी व्यापक लेवल पर तैयारी करनी पड़ेगी, रोज जो है ये पढ़ना पड़ेगा, बूंद बूंद से सागर बनाना पड़ेगा। ठीक, seven of the world ten largest standing armies जो हैं वो भी इंडो पैसिफिक में ही हैं, और इंडो पैसिफिक जो है अमेरिका के फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अमेरिका को कैसा लगता है, इंडिया का रोल क्या है नेट सोच आपका security स्ट्रेटजी से रिलेटेड है। बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर और इकोनॉमिकली डायनेमिक है इंडिया।
और ये काफ़ी वास्ट एरिया में इंडिया की पहुँच भी है, जैसे दिखाया गया, अभी दिखाऊंगा इसमें। और economy की ओपनिंग, आर्थिक व्यवस्था की ओपनिंग की वजह से जो है इंडियन ओशियन में काफ़ी और उसके नेबर्स के साथ में भी हमारा जो है काफ़ी दबदबा हमारा बढ़ा है। सॉफ्ट पावर जो हमारी इंडिया की है उसके साथ साथ अब हार्ड पावर की तरफ भी इंडिया जो है अग्रसर है। और मतलब ये रियलिस्ट होना चाहिए हमको, आइडियलिस्ट नहीं होना चाहिए कि कोई भी आए मार्ग चला जाए, हम प्यार प्यार की बातें ही करते रहें। ये वाली बात है। पीस वीस से कुछ काम नहीं होता, जब आपकी जेब में हथियार होता है तभी दूसरा पीसफुल रहता है, सीधी सी बात है। ये रियलिस्ट वाली बात है। देखो अब ये देखो इंडो पैसिफिक मैंने यहाँ पे कलर करके बताया आप लोगों को कि ये देखो पूरा एरिया जो है इंडो पैसिफिक में आता है, ठीक। आपका पूर्वी अफ्रीका तट से लेके देखो ये America, North America, South America और ये पूरा एरिया, ठीक, ये वाली चीज़ है। तो आ गए हम लोग अपने फेवरेट टॉपिक पे, क्या होता है, कौन बनेगा ias पीसीएस वाले पे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे पूछा गया मेरी सहेली पहल के संबंध में कौन सा कथन सही है। देखिए गलत लिख गया शहतूत डैम। शहतूत डैम किससे रिलेटेड था? अफगानिस्तान में हमने दूसरा डैम बनाया, इससे पहले कौन सा डैम बनाया था? फ्रेंडशिप वाला डैम, सलमा डैम। चलो तो रिवाइज हो गया आप लोगों का। मेरी सहेली पहल जो है 19 अक्टूबर 2020 को भारतीय रेलवे में ट्रेनों में अकेली सफ़र करने वाली महिलाओं के लिए मेरी सहेली नामक पहल शुरू करी गई थी। एकदम सही वाला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट है, ये उद्देश्य ट्रेनों में यात्रा करने वाली महिलाओं यात्रियों को सुरक्षा प्रदान करना, एकदम सही है। मेरी सहेली पहल को सितंबर 2020 में दक्षिण पूर्व रेलवे में एक पायलट परियोजना के रूप में चालू किया गया था। तीनों ही स्टेटमेंट सही है, जो स्टेटमेंट सही पूछा गया था, इसलिए इसको अच्छा वर्ल्ड आपका पश्चिमी रेलवे जोन ने चालू किया था दो ट्रेन में। पहली ट्रेन है मुंबई सेंट्रल से जयपुर, दूसरी है बांद्रा से अमृतसर, ठीक। इसका जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है वो किससे संबंधित है कि फर्नेस ऑयल, फर्नेस ऑयल से संबंधित है। यहाँ पे इसमें पूछा गया यह ईंधन मुख्य रूप से कच्चे तेल के आसवान यानी कि डिस्टिलेशन का अवशिष्ट होता है, यानी कि रेसिड्यू होता है। तो क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत है, करेक्ट पूछा गया, बताइए आप लोग। दूसरा स्टेटमेंट है it is use primarily for the steam boilers in power plants, aboard ships and industrial plant. Steam boiler के लिए यूज किया जाता है और एक ईंधन होता है सफुरांक, सामान्यतः केरोसिन की तुलना में कम होता है, ठीक है। The spinster of fuel oil is generally lower than kerosene. ये कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हवा के मतलब सर के ऊपर निकल जाते हैं, वैसे ही हैं, लेकिन आप लोग ने अगर सो यहाँ किया और मान लो वहाँ क्वेश्चन पूछ लिया तो आप लोग कर लोगे, ये बड़ी बात है। तो इसमें देखिए तीसरा स्टेटमेंट जो है वो गलत है। यहाँ पे जो स्पिंस्टर है फ्यूल ऑयल का जनरली लोअर नहीं बल्कि हाइयर होता है केरोसिन के मुकाबले, ठीक, यही वाली बात है, ठीक। तो आज का भी हमारा जो है सेशन बिल्कुल एनर्जेटिक वाला खत्म होता है और इसमें अगर आप लोग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। और अगर आप लोग हमारे साथ पर्सनली जुड़ना चाहते हैं कंप्लीट पेड ग्रुप में, जिसमें टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल और डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप आपको मिल सके, पर्सनल टाइम टेबल मिल सके, तो आप लोग जो है हमारे हमको कॉल कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे और एडमिशन ले सकते हैं। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है। कल फिर से मिलेंगे सुबह छः बजे।